Bill Gates, Warren Buffett, Mukesh Ambani, Ratan Tata, Mark Zuckerberg. अब आप सब सोच रहे होंगे कि मैं ये सब नाम क्यों ले रहा हूं, क्योंकि इन सभी लोगों में दो बातें कॉमन है जो मैं आपको बताना चाहता हूं। नंबर वन, ये सभी अपने अपने एरियाज में बहुत ही ज्यादा सक्सेसफुल है। नंबर टू, इन सभी से आज तक आपने शायद ही कोई नेगेटिव कमेंट सुने होंगे या इनके कोई नेगेटिव बिहेवियर के बारे में सुना होगा। इनफैक्ट इनके मोस्टली सारे हैबिट्स भी बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव और फ्रूटफुल है, जैसे कि बुक्स रीड करना, अच्छा कंटेंट कंज्यूम करना और नई नई चीजें सीखते रहना। इन दो सिमिलैरिटीज से ये बात समझना बहुत ही इजी हो जाता है कि ये सबकी सक्सेस का बहुत बड़ा राज है पॉजिटिविटी, और ये पॉजिटिव एटीट्यूड आता है पॉजिटिव और अच्छे थॉट्स से। वो कहते हैं ना कि as you sow so shall you reap, आप जैसा बोओगे वैसा ही पाओगे। हमारे जो थॉट्स है वो एक सीड की तरह होते हैं जो हम हर दिन जब से पैदा होते हैं तब से हमारे दिमाग में प्लांट करना शुरू करते हैं, और जैसे एक यूजफुल सीड आपको यूजफुल फ्रूट्स देता है, वैसे ही हमारे थॉट्स हमारा कैरेक्टर बिल्ड करते हैं और वो कैरेक्टर डिफाइन करता है हमारे हैबिट्स, और हैबिट्स डिफाइन करते हैं हमारी लाइफ के सिचुएशंस को। डायरेक्टली लिंक करें इन सबको तो हम ऐसा भी कह सकते हैं कि हमारे थॉट्स डायरेक्टली इन्फ्लुएंस करते हैं हमारी लाइफ के सिचुएशंस को। हमारी लाइफ में प्रेजेंटली जो भी अच्छा या बुरा हो रहा है उसके लिए सिर्फ और सिर्फ हम खुद ही रिस्पॉन्सिबल है। हमने हमारे ब्रेन्स में आज तक जो भी थॉट्स फीड किए हैं उन थॉट्स के वजह से ही हमारे लाइफ के सिचुएशंस हमने खुद डेवलप किए हैं, जैसे कि फ्रेंडली रिलेशंस, वर्क में हैप्पीनेस, हमारे फाइट्स, हमारी पुअर फाइनेंशियल कंडीशंस, सब कुछ हमारे थॉट्स से क्रिएट हुए हैं। पर हम जनरली थॉट्स पे काम करने की जगह हमारी लाइफ के सिचुएशंस के लिए लक को रिस्पॉन्सिबल मानते हैं, पर यह बिल्कुल भी सही नहीं है। लक भी उनको फेवर करता है जिनके थॉट्स सही होते हैं। अब ये थॉट्स एक दिन में चेंज करना पॉसिबल नहीं है, पर डेफिनेटली आप हर रोज अपने थॉट्स पे काम करके अपनी लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन ला सकते हैं। एक चोर जो चोरी करता है, लोग अक्सर उसको उसकी मजबूरी का नाम दे देते हैं, पर उसकी वो हैबिट एक्चुअली में उसकी रियलिटी है। बहुत टाइम से वो अपने मन में कुछ ऐसे थॉट्स शायद अननोइंगली प्लांट करता है और जैसे ही उसे अपॉर्चुनिटी मिलती है वो अपना असली रंग दिखाता है। इंसान एक दिन में चोर या शरीफ नहीं बनता, इसमें सालों से जो थॉट्स उसके ब्रेन में जा रहे हैं वो रिस्पॉन्सिबल है। हम हमारी लाइफ के मास्टर बन सकते हैं अगर हम हमारे थॉट्स पे कंट्रोल पा ले। थॉट्स हमारी लाइफ का कंट्रोलिंग सेंटर होते हैं। हमारी लाइफ अमेजिंग हो जाएगी जिस दिन हमें ये बात क्लियर हो गई कि हमारी लाइफ का कंट्रोलिंग पॉइंट हमारे ही अंदर है। पर हम अक्सर हमारी लाइफ का कंट्रोल एक्सटर्नल फैक्टर्स को दे देते हैं। हम जो भी है सिर्फ हमारे थॉट्स की वजह से है। अगर हम हमारे ब्रेन्स में से सारे थॉट्स क्लियर कर दे तो हम ना तो हैप्पी होंगे और ना ही सैड, टोटली न्यूट्रल हो जाएंगे। हमारे सारे इमोशंस सिर्फ थॉट्स से ही कंट्रोल्ड है। हमारे थॉट्स जैसे होते हैं उस हिसाब से हम एक्शंस लेते हैं और उसी हिसाब से हमें रिजल्ट्स मिलते हैं। हमारी वर्क लाइफ में भी सक्सेस और फेलियर के लिए सिर्फ थॉट्स ही रिस्पॉन्सिबल है।
सक्सेसफुल लोग हमेशा अच्छे और पॉजिटिव थॉट्स ही अपने ब्रेन में फीड करते हैं, इसलिए उन्हें वैसे रिजल्ट्स मिलते हैं। अब नीम का बीज प्लांट करके आपको आम का पेड़ तो नहीं मिल सकता ना, तो बस वही बात है। लाइफ की कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए सबसे पहले उसके कॉज को खत्म करना जरूरी है, ना कि उससे आए इफेक्ट को। अगर कॉज को आइडेंटिफाई करके उसे खत्म कर पाए तभी प्रॉब्लम सॉल्व होगी। और हर कॉज रिलेटेड है हमारे थॉट्स से। जिन थॉट्स ने वो प्रॉब्लम क्रिएट की है उन्हें डिस्ट्रॉय करना या उन्हें चेंज करना ही प्रॉब्लम का रियल सोल्यूशन है। हम जनरली प्रॉब्लम से आई इफेक्ट को सॉल्व करते हैं, पर जब तक कॉज नहीं खत्म करेंगे प्रॉब्लम हमेशा वही की वही रहेगी। इसलिए अपने ब्रेन्स को हमेशा सिर्फ और सिर्फ अच्छे थॉट्स फीड करो, नेगेटिविटी से दूर रहो। अच्छे थॉट्स आपको अच्छा और स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर बिल्डअप करके देंगे, और जैसा आपका कैरेक्टर होगा वैसे ही आपके हैबिट्स होंगे, और ऐसे हैबिट्स आपसे कभी भी कुछ गलत नहीं करवाएंगे, चाहे कितनी भी टेम्पटिंग सिचुएशन आ जाए। सो टू कंक्लूड, हमारी लाइफ हमारे थॉट्स के अराउंड ही रिवॉल्व करती है, इसलिए अपने थॉट्स को ऑब्जर्व करो, नेगेटिव थॉट्स को बाहर करो और पॉजिटिव थॉट्स अपने माइंड में फीड करो। ये ट्रांसफॉर्मेशनल लर्निंग्स मैंने ऑथर james allen की one of the classic self help books as a man thinketh में से शेयर किए हैं। as a man thinketh मतलब जो भी इंसान सोच ले वो हो सकता है लाइफ में। सिर्फ 50 पेजेस की छोटी सी बुक है, लेकिन हर इंसान की लाइफ बदलने की ताकत है इस बुक में। इस बुक को हर बुक लवर की लाइब्रेरी का डेफिनेटली पार्ट होना चाहिए। मैं बहुत ही स्ट्रांगली रिकमेंड करता हूँ इस बुक को। अगर आपको बुक रीड करना अच्छा नहीं लगता तो भी एटलीस्ट ये बुक तो आपको डेफिनेटली रीड करनी चाहिए। बुक का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो पसंद आया तो जरूर इसे लाइक और शेयर कीजिए और इस बुक के बारे में डेफिनेटली अपने लव्ड वंस को बताइए। आगे ऐसी बुक समरीज के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो बस फिलहाल के लिए इतना ही। Stay positive and thank you so much for watching.